गानी चौक निवासी ओंकार सौनी की निवास पर चल रही श्रीमद भागवत कथा के पाचवे दिन मंगलवार को कथा व्यास पंडित धर्मेंद्र कृष्ण शास्त्री ने भगवान की बाल लीला और गुवर्धन पूजा का वर्णन करते हुए शूताओं को बताया कि या मुश्किल परिस्थिती कितिनी भी हो सच्चे मंद से भगवान की शरण में आता है तो उसकी पुकार सुनते हैं ब्रजवासियों की रक्षा के लिए एक उंगली में गुवर्धन को धारण किया इंद्र के घमंड को चूर चूर किया पंडाल मेश्रोताओं की काफि भीर दही रवाई सेरव विशंकर सानी की रपोर्ट